आज महाराष्ट्र के अंदर 288 विधानसभा सीटों के लिए मतदान चल रहा है। महाराष्ट्र की जनता आने वाले पांच सालों के लिए अपनी तकदीर तय करने वाली है। इस बीच में जहां महाराष्ट्र के अंदर आज चुनाव चल रहा है, कई नेता, कई सेलिब्रिटीज महाराष्ट्र के अंदर अपना चुनावी मतदान करने पहुंच रहे हैं। वहीं महाराष्ट्र की सियासत में विनोद तावड़े का मामला शांत होने का नाम नहीं ले रहा है। जहां एक तरफ कल ही करोड़ों रुपए के साथ BJP नेता विनोद तावड़े एक होटल के अंदर पकड़े गए, उसके बाद महाराष्ट्र की सियासत में बवाल मच गया कि महाराष्ट्र के चुनाव से ठीक एक दिन पहले ऐसे कैसे हो सकता है। क्या BJP के नेता लोगों के बीच में इस पैसे को बांटने के लिए जा रहे थे? क्या महाराष्ट्र का चुनाव बदलने के लिए, पलटने के लिए इन पैसों का इस्तेमाल होने वाला था? ये तमाम चीजें इस वक्त जो है वो महाराष्ट्र की सियासत के इर्द गिर्द घूम रही हैं। इस बीच में इस पूरे मामले के अंदर महाराष्ट्र में राहुल गांधी की एंट्री हो गई है और उन्होंने सीधे नरेंद्र मोदी से सवाल कर लिया है और इसके साथ ही उन्होंने कल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट लिखा और साथ ही साथ में विनोद तावड़े के इस मामले पर अपना बयान दिया है। एक तरीके से देखिए क्या कुछ कहा है राहुल गांधी ने। राहुल गांधी ने कल शाम के समय इसको पोस्ट किया और लिखा, मोदी जी ये पांच करोड़ किसके सेफ से निकाला है? जनता का पैसा लूट कर आपको किसने टेम्पो में भेजा? और एक क्वेश्चन मार्क के साथ राहुल गांधी ने विनोद तावड़े की ये वीडियो अभी शेयर की। और देखिए अब जैसे, क्योंकि एक तरफ जहां राहुल गांधी अडानी के मामले को, जो जिस तरीके से पूरा धारावी का जो प्रोजेक्ट है उसे लेकर मोदी सरकार को घेर रहे थे और ए, हमने देखा था कि किस तरीके से राहुल गांधी ने एक बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें एक वो तिजोरी लेकर आए थे और उन्होंने अडानी, मोदी, इन तमाम लोगों को घेरते हुए कहा कि जो धारावी प्रोजेक्ट के जरिए जो पैसा जो है क्या वो अडानी की जेब में भरने की तैयारी या कोशिश जो है वो मोदी सरकार कर रही है। और पूरे के पूरे धारावी प्रोजेक्ट को लेकर जो है लगातार मोदी सरकार को घेरते हुए राहुल गांधी नजर आए थे। इस बीच में महाराष्ट्र की सियासत को या कहें महाराष्ट्र को के चुनावों को गरमाने का एक और मुद्दा सामने आ गया, जहां BJP के ही नेता विनोद तावड़े जो है होटल के अंदर करोड़ों रुपए के साथ पकड़े गए। इस बीच में राहुल गांधी के इस बयान पर विनोद तावड़े ने भी अपनी प्रतिक्रिया जो है वो दी है। देखिए विनोद तावड़े ने क्या कुछ कहा है। विनोद तावड़े ने दो ट्वीट किए हैं, दो पोस्ट किए हैं। विनोद तावड़े ने लिखा कि राहुल गांधी जी आप स्वयं नाला सोपारा आ जाए, होटल का सीसीटीवी फुटेज देखें, वहां हुई निर्वाचन आयोग की पूरी कार्रवाई देख ले, ये साबित करे कि इस प्रकार पैसा आया। बिना किसी जानकारी के इस प्रकार का वक्तव्य बचपना नहीं तो और क्या है।
मतलब एक तरीके से विनोद तावड़े यहाँ पर खुला चैलेंज देते हुए नजर आ रहे हैं, कह रहे हैं आप आए और यहाँ की पूरी सीसीटीवी फुटेज चेक कर लीजिए, आप जो बात कह रहे हैं वो बेसलेस बात है। और इस बीच में विनोद तावड़े ने एक और पोस्ट जो है वो किया। विनोद तावड़े ने कहा कि राहुल गांधी, सुप्रिया ताई या जिसे भी आरोप लगाना है वो पहले आकर सीसीटीवी चेक कर ले। अपने कार्यकर्ताओं के साथ चाय पीना कोई गुनाह तो नहीं है, जिसे हंगामा करना है करता रहे, हंगामा करने से सच नहीं बदल जाएगा। चालीस साल से मैं राजनीति में हूं और मेरे जीवन में कभी पैसे का मामला नहीं आया, ये बात दुनिया जानती है। इन सबका जवाब कल महाराष्ट्र की जनता महाविकास अघाड़ी को जरूर देगी। तो विनोद तावड़े ने कहा कि मैं तो बस चाय पीने के लिए वहां पे गया था, चाय पीने के लिए नेताजी करोड़ों रुपए के साथ होटल में पहुंच रहे हैं चाय पीने के लिए। सोचिए, अपने आप में सबसे बड़ी चीज तो यहाँ पर सवाल यही उठ जाता है कि करोड़ों रुपए के साथ अपने लोगों के साथ आप चाय पीने के लिए गए थे। और इस बीच में जिस तरीके से आज महाराष्ट्र के अंदर चुनावी मतदान हो रहा है, महाराष्ट्र के अंदर कई तस्वीरें निकलकर सामने आ रही हैं, जहां एक तरफ कई नेता जो हैं वो वोट करने के लिए पहुंच रहे हैं, कई सेलिब्रिटीज जो है वो वोट करने के लिए पहुंच रहे हैं। वहीं आज सुबह सुबह राहुल गांधी, पीएम नरेंद्र मोदी, इन लोगों की तरफ से मतदान करने की अपील की गई है। राहुल गांधी ने आज सुबह सुबह पोस्ट करके क्या कुछ लिखा, जरा वो भी देख लीजिए। राहुल गांधी ने कहा कि महाराष्ट्र के भाइयों और बहनों, मैं आपसे अपील करता हूं कि आज राज्य के स्वाभिमान, संविधान की रक्षा के लिए वोट अवश्य डालें। महाविकास अघाड़ी को दिया आपका हर वोट आपकी नौकरियों और प्रोजेक्ट्स की चोरी को रोकेगा, किसानों को फसलों का सही दाम दिलाएगा और पांच गारंटियों से आपके जीवन में समृद्धि लाएगा। एक तरीके से पूरी की पूरी तरीके से राहुल गांधी ने यहाँ पर अपने इस पोस्ट के जरिए सरकार पर निशाना साधा, संविधान के बारे में यहाँ पर कहते हुए नजर आए। वहीं पीएम नरेंद्र मोदी ने क्या कुछ कहा है, जरा वो भी देखिए। पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा कि आज महाराष्ट्र विधानसभा चुनावों की सभी सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे। राज्य के मतदाताओं से मेरा आग्रह है कि वह पूरे उत्साह के साथ इसका हिस्सा बने और लोकतंत्र के उत्सव को की रौनक बढ़ाएं। इस अवसर पर युवा और महिला मतदाताओं से अपील है कि वो बढ़ चढ़कर वोट डालें। देखिए, वाकई आज चुनाव का दिन है और हर व्यक्ति को, हर चाहे वो किसी भी पद पर, किसी भी पोस्ट पर हो, चाहे महिला हो, चाहे युवा हो या कोई भी पुरुष हो, जिसकी मतदान देने की उम्र हो चुकी है, उसे अपने घरों से निकलना चाहिए और मतदान की इस प्रक्रिया के अंदर अपना जो भागीदारी है वो दिखानी चाहिए, क्योंकि हर एक वोट जो है वो देखिए कीमती है। अब भले ही चुनावों के जो नतीजे आते हैं वो कितने ज़्यादा निष्पक्ष होते हैं, नहीं होते, ये सब चीज़ें तो दूसरी चीज़ है, लेकिन उससे पहले जो आपका फ़र्ज़ है आपको वो निभाना चाहिए, क्योंकि महाराष्ट्र के अंदर जहां एक तरफ ये चुनावी मतदान चल रहा है और शाम छः बजे तक चलेगा, वहीं अब साढ़े छः बजे के बाद से जो है वो एग्जिट पोल्स जो है वो दिखाए जाएंगे। चुनाव आयोग ने ये बोला है कि एग्जिट पोल्स को साढ़े छः बजे के बाद जो है वो दिखाया जा सकता है। एग्जिट पोल अब फिर ये भी देखा जाएगा कि आखिर में एग्जिट पोल्स क्या इस बार जो एग्जिट पोल्स जो है वो टीवी चैनल्स कैसे दिखाते हैं, और कोशिश करेंगे आपको भी बताएं, क्योंकि देखिए एग्जिट पोल्स पिछले हरियाणा के चुनाव में हो चाहे लोकसभा के चुनाव में हो, काफ़ी ज़्यादा लोगों को उन एग्जिट पोल से निराशा देखने को मिली है। तो अब ऐसे में देखा जाएगा कि महाराष्ट्र को लेकर जो एग्जिट पोल सामने आएगा वो किस हद तक सच साबित होता है, कितने प्रतिशत सच जो है वो साबित होता है, क्योंकि महायुति, महाविकास अघाड़ी इन दोनों के ही बीच में कड़ा मुकाबला देखने को मिल रहा है। शिवसेना और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एनसीपी में टूट के बाद कुल एक सौ अट्ठावन दल चुनाव के मैदान में हैं, जिसमें छह बड़ी पार्टियां दो गठबंधनों का हिस्सा हैं जो कि अब चुनाव लड़ रही हैं। भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई में शिंदे गुट और शिवसेना और अजीत पवार की एनसीपी महायुति का हिस्सा है, जबकि कांग्रेस, उद्धव ठाकरे की शिवसेना, यूबीटी और शरद पवार की राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यानी एनसीपी एसपी महाविकास अघाड़ी का हिस्सा है। और इन अगर आप एक बार सीटों पे नजर डालेंगे तो देखिए महायुति के अंदर जो BJP है एक सौ उनचास सीटों पर चुनाव लड़ रही है, शिवसेना इक्यासी पर, एकनाथ शिंदे की एनसीपी जो है वो 59 सीट्स पर चुनाव लड़ रही है, वहीं एमवीए जो है वो 101 सीटों पर चुनाव उसमें कांग्रेस पार्टी लड़ रही है, शिवसेना यूबीटी जो है वो पंचानवे सीटों पर, एनसीपी एसपी जो है वो छियासी सीटों पर चुनाव लड़ रही है। वहीं एक बार फिर मैं आपको ये भी बता दूं कि एक और बयान जो है हाल फिलहाल में अभी फिर से विनोद तावड़े का आया है। उन्होंने कहा है कि भाजपा के जो महासचिव विनोद तावड़े हैं, उन्होंने कहा कि कार्यकर्ताओं के बुलावे पर मैं होटल गया, जहां तक पैसे बांटने की बात है तो मेरे तो जांच करा लीजिए, राहुल गांधी मेरे पास पांच करोड़ रुपए मिलने का सबूत दे, पुलिस को मेरे खिलाफ कुछ नहीं मिला, मेरे खिलाफ साजिश की गई थी। अब ये साजिश करने वाला कौन है, ये तो अपने आप में बड़ा सवाल है। सरकार आपकी है महाराष्ट्र के अंदर और एक तरीके से आप लोगों का सिक्का महाराष्ट्र के अंदर अभी जो है वो चल रहा है। ऐसे में विपक्षी पार्टी के नेता किस तरीके से आपको फंसाने की कोशिश कर सकते हैं या फिर किसी और व्यक्ति ने आपको फंसाया तो ऐसा कैसे हो सकता है, उसकी जांच कराई जानी चाहिए। लेकिन वे जिस तरीके से विनोद तावड़े इन करोड़ों रुपए के साथ पकड़े गए हैं, वो अपने आप में अब ये एक तरीके से कह सकते हैं, अगर महाराष्ट्र की जनता इस चीज़ के बारे में सोचेगी तो कहीं ना कहीं एक बड़ा असर जो है वो चुनावी नतीजों पर देखने को मिल सकता है, जो महायुति के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। बहरहाल आप लोग इस बारे में क्या कुछ कहेंगे नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और ऐसे अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए online news Bharat. Online news Bharat को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।